किसी को भी मित्र कहना बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात है मित्रता को निभाना। नमस्कार, जय हिंद। जीतने वालों को मेरा सलाम और जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। स्वागत है आप तमाम साथियों का। मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कर रहे हैं हम, विशेष तौर से ग्रेड फर्स्ट और सेकंड ग्रेड को तार, टारगेट करके, ठीक है। ग्रेड फर्स्ट और जो सेकंड आगामी भर्ती परीक्षाएं उनको, और आप अगर अन्य स्टेट की किसी हिंदी से रिलेटेबल तैयारी कर रहे हैं तो भी इंपॉर्टेंट है ये क्लास, या K V S, N V S, T G T, P G T, D S S B, उन तमाम भर्ती परीक्षाओं के लिए उपयोगी रहने वाली है। पहला सवाल है, समालोचना दर्श नाम शीर्षक से एसे ऑन क्रिटिसिज्म का अनुवाद किसने किया? समालोचना दर्श नाम के शीर्षक से एसे ऑन क्रिटिसिज्म का अनुवाद किसने किया? रामचंद्र शुक्ल ने, डॉक्टर नगेंद्र ने, जगन्नाथ दास रत्नाकर ने, या फिर रमेश कुंतल मेघ ने? बताइए। सही उत्तर हो जाएगा साथियों अपना यहाँ पर क्या, सी, जगन्नाथ दास रत्नाकर, ठीक है। और ये एक बात और बता दूं आपको मैं, यहाँ पर वही प्रश्न संकलित किए जा रहे हैं जिनके परीक्षा में आने की प्रबल संभावनाएं हैं। जगन्नाथ दास रत्नाकर ने पोप के एसे ऑन क्रिटिसिज्म, किसका है? पोप का था ये, उसका समालोचना दर्श टाइटल से, शीर्षक से अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में एक रूप एक तरीके से पद्यात्मक रूप से अनुवाद किया था, ठीक है, पद्यात्मक रूप में, काव्यात्मक रूप में। सवाल आपसे पूछा जा सकता है, श्रीधर पाठक द्वारा रचित नहीं है, श्रीधर पाठक द्वारा रचित नहीं है। वैदेही वनवास, बाल विधवा, जॉर्ज वंदना या भारतोत्थान, कौन सी कृति है, कौन सी रचना है जो श्रीधर पाठक द्वारा रचित नहीं है? तो सही उत्तर हो जाएगा वैदेही वनवास, ए नहीं है, ठीक है। वैदेही वनवास श्रीधर पाठक द्वारा रचित नहीं है, किसके द्वारा रचित है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध के द्वारा। इसके लेखक कौन है? हरिऔध महोदय। वैदेही वनवास का। हरिऔध के काव्य संग्रहों की मैं बात कर लेता हूँ। प्रिय प्रवास उन्नीस सौ चौदह, पारिजात उन्नीस सौ सैंतीस, वैदेही वनवास उन्नीस सौ इकतालीस, कृष्ण शतक, रसिक रहस्य, प्रेमा बुआरिधि, प्रेम प्रपंच को ध्यान में रखना, ये प्रेमाम्बु प्रश्रवण, प्रेमाम्बु प्रवाह, चोखे चौपदे, चोखे चौपदे, चुपते चौपदे, इनको ध्यान में रखना, बोलचाल, रसकलस, ये सारी की सारी किसकी है? हरिऔध साहब की है। और जो बाकी के तीन विकल्प थे कौन से? ये ये सारी श्रीधर पाठक की है। ठीक है, बात करें हरिऔध का जो प्रिय प्रवास है, इस महाकाव्य में सर्गों की संख्या कितनी है? कितने सर्ग में है ये प्रिय प्रवास? सत्रह, उन्नीस, इक्कीस या फिर तेईस। कई बार आया है ये सवाल। हरिऔध का जो प्रिय प्रवास है महाकाव्य, उसमें सर्गों की संख्या कितनी है? उत्तर हो जाएगा सत्रह। सत्रह सर्ग है भैया। अब कुछ और इम्पोर्टेंट रचनाएं हैं और उनके जो रचनाकार हैं, जो महाकाव्य है, उनमें सर्गों की संख्या, जैसे हरिऔध का प्रिय प्रवास है तो इसमें सत्रह सर्ग हैं। ठीक है, मैथिली शरण गुप्त का जो साकेत है इसमें बारह सर्ग देखने को मिलते हैं। जयशंकर प्रसाद का जो कामायन, इसमें पंद्रह देखने को मिलते हैं। ठीक है, प्रिय प्रवास में सत्रह हैं, साकेत में बारह हैं, कामायन में पंद्रह हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, ये तीनों ही है जो पूछे गए हैं पहले भी। अगर ये सेशन अच्छा लगता है, रोजाना चार बजे ये क्लास होती है शाम को, तो ज़रूर इसको लाइक शेयर किया करें। पहली बार जो जो देख रहा है सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। ठीक है, प्रेम शतक के रचनाकार कौन है? जगन्नाथ दास रत्नाकर, दुलारे लाल भार्गव, वियोगी हरि या फिर अंबिका दत्त व्यास। प्रेम शतक के रचनाकार कौन है भैया? क्या करोगे उत्तर? उत्तर कर देना वियोगी हरि। कौन है प्रेम शतक के प्रेम शतक के रचनाकार कौन है भैया? वियोगी हरि कर देना। ठीक है, वियोगी हरि या हरिप्रसाद द्विवेदी नाम मिलता है इनका। ठीक है, हरिप्रसाद द्विवेदी नाम है, पर वियोगी हरि नाम से ज़्यादातर पूछा जाता है इनका। अन्य कृतियों की हम बात करें, इनकी अन्य जो प्रमुख कृतियाँ उनमें वीर सतसई है एक उन्नीस सौ सत्ताईस, चरखा स्त्रोत, ठीक है, उन्नीस सौ सत्ताईस वीर सतसई को ध्यान में रखना। जबकि हम बात करें जगन्नाथ दास रत्नाकर जो नाम आया विकल्प में उनकी कृतियों की, तो गंगावतरण उन्नीस सौ सत्ताईस, जगन्नाथ दास रत्नाकर की कृतियों में Gangavataran very important, Uddhav Shatak very important, Harishchandra Hindola, Shringar Lahari को भी ध्यान में रखना। गंगावतरण को, उद्धव शतक और श्रृंगार लहरी को ध्यान में है जो रखना जगन्नाथ दास रत्नाकर की। अंबिका दत्त व्यास की मैं रचनाओं में बात करूं तो पावस पचासा बहुत बार पूछी गई अठारह सौ छियासी, सो कवि सतसई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सो कवि सतसई अठारह सौ सत्तासी ये भी कई बार पूछी गई है। ठीक है, हो हो होरी अठारह सौ इक्यानवे। तो पावस पचासा, सो कवि सतसई और आपके हो हो होरी, तीनों रचनाएं जो पूछी गई अंबिका दत्त व्यास की है। बिल्कुल एकाग्र होकर सुनते चले तो आपको यूं भी है जो काफ़ी चीज़ें याद हो जाएगी। नूर जहां प्रबंध काव्य के रचयिता कौन है? नूर जहां प्रबंध काव्य के रचयिता कौन है? कुतुबन है, सियाराम शरण गुप्त है, गुरु भक्त सिंह है या फिर अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध महोदय हैं? बताइए।
तो नूरजहां महाकाव्य के रचयिता कौन हो जाएंगे भैया? गुरु भक्त सिंह हो जाएंगे। क्या कर दोगे? गुरु भक्त सिंह। भाई साहब लागेड़ा रिया ने दार पर तो ये मामला सेट हो सके। और आपने आज नोटिफिकेशन देखने को मिला होगा, खबर आ रही है कि जो रीट पात्रता परीक्षा है, रीट पात्रता जनवरी के फर्स्ट सेकंड वीक में होने की संभावना बताई जा रही है। पच्चीस में जैन ट्वेंटी फाइव में जनवरी के प्रथम या सेकंड वीक में ऐसी सूचना मिल रही है कि उस समय पात्रता तो करवा देंगे, यानी कि इस समय पात्रता करवा देंगे तो पच्चीस के अंदर भाई साहब थर्ड ग्रेड की मुख्य परीक्षा यानी कि थर्ड ग्रेड की वैकेंसी भी देखने को मिलेगी और फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड तो निकलने वाली है ही। तो गुरु भक्त भक्त सिंह हो जाएगा। नूरजहां जो प्रबंध काव्य रचयिता गुरु भक्त सिंह हो जाएंगे। कुतुबन का कौन सा आता है? मृगावती नामक एक सूफी प्रबंधात्मक काव्य मिलता है। कुतुबन का कौन सा है? मृगावती। जबकि हरियोध साहब का हमने पहले जिक्र किया ही था, प्रिय प्रवास है, वैदेही वनवास है और रसकलश है, इन काव्यों की रचना की थी हरियोध साहब ने। सियाराम शरण गुप्त की बात करूँ तो बापू नामक जो काव्य ग्रंथ है इनकी रचना की थी और बापू नामक जो काव्य ग्रंथ है बड़ा प्रसिद्ध रहा इनका। ठीक है, चलिए सवाल आपसे पूछा जा सकता है, रत्नाकर शब्द किस कवि के साथ जुड़ा है? हरिश्चंद्र के साथ, जगन्नाथ के साथ के साथ में, बद्रीनारायण के साथ में, या भिखारी दास के नाम साथ में? तो आपने ये तो कई बार सुना है, कौन हो जाएगा? जगन्नाथ दास रत्नाकर। ठीक है, तो रत्नाकर उपाधि ब्रज भाषा के प्रसिद्ध कवि कौन? जगन्नाथ के साथ में जुड़ा है, जबकि भारतेंदु के साथ में हरिश्चंद्र जुड़ा है, पता है आपको, और प्रेमघन बद्रीनारायण चौधरी के जुड़ा है। ठीक है, ये इनकी उपाधियां हैं, उपनाम है, तखल्लुस है, ये कह सकते हैं। सवाल पूछा जा सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट, गोल्ड स्मिथ की कृति है ट्रेवलर, उसका अनुवाद किसने किया है? ठीक है, रामचरित उपाध्याय, रामनरेश त्रिपाठी, श्रीधर पाठक या ठाकुर गोपाल शरण सिंह। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? श्रीधर पाठक महोदय। गोल्ड स्मिथ की कृति क्या नाम है? ट्रेवलर, उसका हिंदी अनुवाद किसने किया है? शांत पथिक नाम से खड़ी बोली में श्रीधर पाठक ने किया है। Very important. Traveller किसकी कृति है? गोल्ड स्मिथ की कृति है। हिंदी में अनुवाद किसने किया? श्रीधर पाठक ने किया खड़ी बोली में। और किस टाइटल से किया? शांत पथिक नाम से। किस नाम से किया? शांत पथिक नाम से ट्रेवलर का है जो हिंदी अनुवाद किया श्रीधर पाठक महोदय ने। गोल्ड स्मिथ के अन्य ग्रंथों में बात करें तो हर्मिट का एकांतवासी योगी इस नाम से तथा जो डेजर्टेड विलेज है उसका उजड़ ग्राम नाम से अनुवाद भी श्रीधर पाठक ने किया है। तो देख लीजिए, ट्रेवलर का तो शांत पथिक नाम से किया, हर्मिट का एकांतवासी नाम से किया, एकांतवासी योगी नाम से, डेजर्टेड विलेज का उजड़ ग्राम नाम से जो किया। ये खड़ी बोली के प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि है जो कहे जाते हैं। सवाल आ जाए परीक्षा में, खड़ी बोली के प्रथम स्वच्छंदतावादी जो कवि हैं वो कौन माने जाते हैं? तो आपका उत्तर क्या होना चाहिए भैया?
भाई साहब मागा हिसाब में श्रीधर पाठक जी है भाई साहब, तो पाठक जी वाला विकल्प है जो टिक मार के जो ताने लगा देना है। आगे देखो, त्रिशूल उपनाम किसका है या त्रिशूल उपनाम से कौन रचना है जो रचा करता था? सुमित्रा नंदन पंत, रामधारी सिंह दिनकर, राम नरेश त्रिपाठी या फिर गया प्रसाद शुक्ल स्नेही। बताओ देखानी। तो त्रिशूल उपनाम से कौन रचना किया करते थे भैया? गया प्रसाद शुक्ल स्नेही जो हैं ये त्रिशूल नाम से भी रचा करते थे। तो गया प्रसाद शुक्ल स्नेही का उपनाम त्रिशूल था। ये श्रृंगारी कविताएं स्नेही नाम से लिखते थे तथा राष्ट्रीय भावनाओं की कविताएं त्रिशूल नाम से लिखा करते थे। तो परीक्षा में यूं भी सवाल आया है कई बार कि जो गया प्रसाद शुक्ल है वो श्रृंगारी कविताएं किस उपनाम से लिखा करते थे, तो वहाँ पर तो आपको बताना स्नेही। श्रृंगार तो स्नेह में करते थे और जब राष्ट्रीय भावना वाली बात आती तो, तो क्या करता भैया, त्रिशूल उठानी पड़ेगी। राष्ट्रीय भावनाएं लिखने के लिए तो त्रिशूल उठानी पड़ेगी। ये खड़ी बोली में कवित और सवैया छंदों का प्रयोग करने में प्रवीण थे। खड़ी बोली में भाई साहब एक तो कवित छंद और एक सवैया छंद, आंको प्रयोग आंको उपयोग करवा का मायने आंको कोई सानी को नहीं हो, जबरदस्त तगड़ा है यूँ कह सका आप। इनके जो और ग्रंथ है उनकी मैं चर्चा करूँ तो कृषक क्रंदन गया प्रसाद साहब का है, कृषक क्रंदन, प्रेम पच्चीसी, राष्ट्रीय वीणा, त्रिशूल तरंग, करुणा कादम्बिनी। जोड़े में नाम है इनकी रचनाओं के, करुणा कादम्बिनी, त्रिशूल तरंग, राष्ट्रीय वीणा, प्रेम पच्चीसी, कृषक क्रंदन, और सारी की सारी रचनाएं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना। एक एक रचना देकर भी सवाल है जो पूछा गया इन रचनाओं से। प्रश्न आ जाए, ब्रज कोकिल के नाम से कौन प्रसिद्ध है? हरियोध, सत्यनारायण कविरत्न, श्रीधर पाठक या फिर रत्नाकर। ब्रज कोकिल के नाम से तो भाई साहब ब्रज कोकिल के नाम से अपने जो सत्यनारायण कविरत्न साहब है ये ब्रज कोकिल के नाम से जो प्रसिद्ध कवि हैं, ठीक है। इनकी समस्त रचनाओं का जो संकलन है वो बनारसी दास चतुर्वेदी ने हृदय तरंग शीर्षक से प्रकाशित करवाया। जो सत्यनारायण कविरत्न है इनकी सारी की सारी रचनाओं का संकलन करने का काम किसने किया? बनारसी दास चतुर्वेदी ने किया। और फिर उन्होंने क्या एक हृदय तरंग शीर्षक नाम से निकाला ग्रंथ, इस नाम से जो प्रकाशित इन्होंने करवाया। इनकी प्रसिद्ध रचनाओं में बात करें तो भ्रमरदूत और प्रेम कली है। क्या है? एक तो भ्रमरदूत है और दूसरी क्या है? प्रेम कली है भैया। चलिए, उद्धव शतक में कितने छंद हैं? उद्धव शतक रचना के अंदर कितने छंद दिए गए हैं? एक सौ सोलह मिलते हैं, एक सौ बीस, एक सौ तीस या फिर एक सौ पैंतीस। उद्धव शतक में कितने छंद है तो क्या उत्तर करोगे? One one six. One one six किस में है? उद्धव शतक के अंदर है जो छंद है। अब उद्धव शतक आपसे पूछ लिया जाए किसकी कृति है भैया, तो अभी हमने पहले व्याख्या में देखा था उद्धव शतक जो है जगन्नाथ दास रत्नाकर की कृति है। उद्धव शतक किसकी है? जगन्नाथ दास रत्नाकर की है। और रत्नाकर महोदय जो क्या है भाई साहब उर्दू में जकी उपनाम से लिखा करते हैं कि भाई साहब आप उर्दू में लिखते ना तो जकी आपनो है जो तखल्लुस रेसी उपनाम है जो रेसी।
और इन्होंने अंग्रेजी विद्वान पोप जो था उसके एसे ऑन क्रिटिसिज्म का रोला छंद में समालोचना दर्श है जो इस शीर्षक से जो अनुवाद किया था। ठीक है, वहीं मैं बात करूं आगे, इनकी जो कृतियां हैं उनमें पहले भी हमने जिक्र किया था, गंगावतरण है, हरिश्चंद्र है, हिंडोला है, कलकाशी है, वीराष्टक है। ठीक है, आचार्य शुक्ल के अकॉर्डिंग स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक कौन है? शुक्ल महोदय स्वच्छंदतावाद का प्रवर्तक रचनाकार किसको मानते हैं? मैथिली शरण गुप्त को, राधा कृष्ण दास को, श्रीधर पाठक को या फिर अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध को? तो शुक्ल जी ने कहा कि भाई साहब मेरे हिसाब से अगर मुझे पूछो आप तो स्वच्छंदतावाद का जो प्रवर्तक है वो कौन है? श्रीधर पाठक है भाई, हमारा हिसाब हो तो। आचार्य शुक्ल के अकॉर्डिंग स्वच्छंदतावाद का प्रवर्तक कौन? श्रीधर पाठक है। और इन्होंने ब्रज भाषा में मौलिक काव्य कश्मीर सुषमा की रचना उन्नीस सौ चार में की थी। पाठक जी की खड़ी बोली में एक तरीके से जो मौलिक कृतियाँ हैं वो है वनाष्टक, बिल्कुल अच्छी स्वाद योग्य रसिक, वनाष्टक, देहरादून, भारत गीत, जगत सच्चाई सार, सांध्य अटन, गुणवंत हेमंत। आगे देखिए उद्धव शतक के ये तो हमने देख लिया, जगन्नाथ दास रत्नाकर उनके भी हमने कर लिया था। हल्दी घाटी वीर रस प्रधान प्रबंध काव्य है, श्याम नारायण पांडे, नवीन, सोहनलाल द्विवेदी या इनमें से कोई नहीं। किसका है हल्दी घाटी वीर रस प्रधान प्रबंध काव्य? तो उत्तर क्या हो जाएगा? श्याम नारायण पांडे। हल्दी घाटी श्याम नारायण पांडे की रचना है, बड़ी प्रसिद्ध है, वीर रस प्रधान काव्य है, रस पूछे। अन्य कृतियों की बात करें पांडे साहब की तो जय हनुमान है, तुमुल है, रिमझिम है, हल्दी घाटी तथा जौहर है। तुमुल इनका कई बार पूछा गया, श्याम नारायण पांडे का ध्यान में रखना, तुमुल, श्याम नारायण पांडे, श्याम नारायण पांडे। वह हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं, यह प्रसिद्ध काव्य पंक्ति निम्नलिखित में से किस कवि द्वारा रचित है? गया प्रसाद शुक्ल स्नेही के द्वारा, मैथिली शरण गुप्त, माखनलाल चतुर्वेदी या राम नरेश त्रिपाठी। वह हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। उत्तर स्नेही साहब, स्नेही साहब द्वारा रचित है गया प्रसाद शुक्ल। इनके द्वारा रचित काव्य कृति में बात करें कृषक क्रंदन, अभी हमने बात की, प्रेम पच्चीसी, राष्ट्रीय वीणा, त्रिशूल तरंग, करुणा कादम्बिनी। सवाल पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा कवि सतसईकार है, यानी कि तीन तो नहीं होंगे और एक है, केशव, सियाराम शरण, पद्माकर या वियोगी हरि।
इनमें से कौन सा कवि सतसईकार है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? वियोगी हरि। वियोगी हरि कवि सतसईकार है। इनका पूरा नाम हरिप्रसाद द्विवेदी था। इन्होंने वीर सतसई नामक कृति की रचना की है, जिस पर इन्हें मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार भी मिला था। इनके द्वारा रचित काव्य ग्रंथों में प्रेम शतक है, प्रेमांजलि है, वीणा है, प्रेम पथिक, मेवाड़ केसरी तथा गद्य काव्य में बात करें तो अंतर्नोद, तरंग, प्रार्थना, श्रद्धाकर्ण, पगली, ये सभी हैं। तो ये थी अपनी आज की कक्षा। अपने सेकंड ग्रेड hindi की जो आदि पब्लिकेशन की बुक है वो भी मार्केट में उपलब्ध है। फाइनल रिवीजन हेतु वन लाइनर बुक है ये, सेकंड ग्रेड का जो सेकंड पेपर है उसके लिए है और नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित है। सभी नज़दीकी जो बुक स्टोर है उन पर आपको मिल जाएगी। नहीं मिले तो आप बोलना पायल बुक हाउस जयपुर से मंगवा दो। फिर भी नहीं मिले तो आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, हमसे भी कॉन्टैक्ट करना है, आपको व्हाट्सअप करना है छियासी उन्नीस तिहत्तर सत्तासी चौंतीस के ऊपर सारी डिटेल आपको दे दी जाएगी, कैसे क्या ऑनलाइन आपको मिलेगी। साथ ही साथ प्ले स्टोर से आप अपनी एप्लीकेशन है Navsrijan classes इंस्टॉल कर लीजिए, वहाँ पर सेकंड ग्रेड की टेस्ट सीरीज वगैरह, बैच वगैरह और ये सब जो पीडीएफ मैं यहाँ करवा रहा हूँ इन सब की पीडीएफ भी आपको Navsrijan क्लासेज एप्लीकेशन के ऊपर फ्री वाला जो सेक्शन है कंटेंट वाला वहाँ पर है जो मिलेगी, तो ज़रूर आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लो। ये टेलीग्राम चैनल अपना kavi aadi ganesh hindi नाम से, एक Navsrijan क्लासेज नाम से। ज़्यादा लेटेस्ट अपडेट के लिए आप टेलीग्राम चैनल दोनों को ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। साथ साथ अपना व्हाट्सअप चैनल भी है, अगर टेलीग्राम चैनल कोई टेलीग्राम नहीं चलाता है और आगामी समय में क्या पता टेलीग्राम बंद भी हो जाए, ऐसी सूचना पीछे चल रही थी, तो अपना व्हाट्सअप चैनल भी है kavi aadi ganesh Navsrijan क्लासेज, आपको ये दोनों लोगो देखने को मिल जाएंगे, या क्यू आर कोड पे स्कैन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इन सब में नहीं मिले तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा व्हाट्सअप चैनल का, उस पर क्लिक करो और है जो व्हाट्सअप चैनल ज्वाइन करो।